रिसर्च कंपनी hindenburg ने अपनी नई रिपोर्ट शेयर की है, जिसमें सेबी प्रमुख माधवी पुरी बुच और उनके पति धवल पर बड़े आरोप लगाए गए हैं। hindenburg ने इस रिपोर्ट में अडानी ग्रुप और SEBI Chief के बीच लिंक होने का दावा भी किया है। hindenburg report के मुताबिक बुच दंपति के पास कथित तौर पर मॉरिशस और बरमूडा स्थित offshore संस्थाओं में हिस्सेदारी थी। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि offshore संस्थाओं में गौतम अडानी के भाई Vinod Adani भी जुड़े हुए हैं। hindenburg ने आरोप लगाया है कि विसल ब्लोअर से मिले डॉक्यूमेंट से पता चलता है कि जिन offshore संस्थाओं का इस्तेमाल अडानी मनी साइफनिंग स्कैंडल में हुआ, उसमें सेबी अध्यक्ष माधवी पुरी बुच की हिस्सेदारी थी। आपको बता दें, जनवरी 2023 में hindenburg research ने अरबपति गौतम अडानी द्वारा नियंत्रित अडानी ग्रुप को टारगेट करते हुए एक चौंकाने वाली रिपोर्ट जारी की थी। इसके बाद अडानी समूह के शेयर्स में भारी गिरावट भी दर्ज की गई थी। वहीं सेबी की तरफ से भी बयान सामने आया है। सेबी ने अपनी पहली आधिकारिक प्रतिक्रिया में कहा कि उसने अडानी समूह के खिलाफ सभी आरोपों की गहन जांच की। सेबी ने एक बयान में स्पष्ट किया कि सेबी अध्यक्ष माधवी बुच ने खुलासा किया था और किसी भी मामले से खुद को अलग कर लिया। सेबी ने यह भी साफ किया था कि उसने अडानी के खिलाफ hindenburg द्वारा लगाए गए आरोपों की व्यापक जांच की है। इसकी 26 जांचों में से अंतिम जांच जल्द ही पूरी होने वाली है। इससे पहले माधवी बुच और उनके पति धवल दोनों ने आरोपों को निराधार बताते हुए इसका खंडन किया। इसके साथ ही आपको बता दें, hindenburg के आरोपों का जवाब देते हुए अडानी ग्रुप ने कहा कि hindenburg द्वारा लगाए गए नए आरोप पूरी तरीके से गलत है। अडानी ग्रुप ने एक बयान जारी कर दावों को दुर्भाग्यपूर्ण और चालाकीपूर्ण बताया और hindenburg पर खुद को बार-बार बदनाम करने का आरोप भी लगाया। अडानी ग्रुप ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने पहले ही जनवरी में इन दावों को निराधार बताकर खारिज कर दिया था। इसके साथ ही उन्होंने आरोपों को समूह को बदनाम करने का एक सोचा समझा प्रयास भी करार दिया। तो चाहे सेबी की तरफ से हो या फिर अडानी ग्रुप की तरफ से, आपको बता दें दोनों की तरफ से एक एक करके प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं। hindenburg की।